राधे राधे, आज मैं आपको गोपाल जी के लिए टाई वाली ड्रेस बनाना सिखाऊँगी। ये तीन प्लाई की ऊन है और वाइट और ब्लैक दो रंग से बनाऊँगी और पाँच नंबर के गोपाल जी के लिए बनाऊँगी और दस नंबर की सिलाई लगाई है। अब मैं वाइट कलर की ऊन लगा रही हूँ, दो फंदे बटन पट्टी के लिए बना लिए उल्टे। अब मैं फंदे बढ़ाऊँगी चार फंदों के ऊपर और फिर चार फंदों के ऊपर उधर की साइड बढ़ाऊँगी और दो बटन पट्टी के और फिर एक फंदा वैसे ही उतारने वाला है। और बीच वाले फंदों का सेंटर लेके दो फंदे ब्लैक के बनाऊँगी टाई के लिए। और उल्टी सिलाई में उतार चुकी हूँ, अब मैं सीधी सिलाई बनाऊँगी। उल्टी सिलाई में कोई फंदा नहीं बढ़ाना है। अब मैं सीधी सिलाई बना रही हूँ, दो फंदे उल्टे बनाऊँगी और फिर जहाँ पे जाली डाली है वहाँ पे जाली डालूँगी। तो इस तरह करके मैं ये पूरी सिलाई उतार लूँगी, जहाँ पे जाली डाली वहाँ पे जाली और जहाँ टाई के लिए दो फंदे ब्लैक बनाए वहाँ पे ब्लैक बनाऊँगी। इस तरह करके मैं ये पूरी सिलाई उतार लेती हूँ। और मैं उल्टी सिलाई उतार चुकी अब मैं फिर सीधी सिलाई बना रही हूँ और वाइट से ही बना रही हूँ। ब्लैक तो बस टाई टाई के बीच में ही लगा रही हूँ। फंदा बढ़ाते हुए जब हम जाली डालते हैं तो धागा अपनी साइड होना चाहिए और फिर फंदा बढ़ेगा। वाइट ऊन से अब मैं चौथी सिलाई उतार रही हूँ और जहाँ फंदे बढ़े हैं वहाँ पे फंदे बढ़ाऊँगी और जहाँ पे ब्लैक टाई के लिए बना रही हूँ वहाँ पे टाई के लिए बनाऊँगी। ये उल्टी सिलाई उतार रही हूँ। उल्टी सिलाई में टाई वालों को उल्टा बनाना और आप सीधा भी बना सकते हैं, जैसे आपको ठीक लगे उस हिसाब से बना सकते हैं। मैं उल्टा बना रही हूँ ब्लैक वालों को। और मैं छठी सिलाई बना रही हूँ और टाई को शेप देने के लिए मैंने शुरू में तो दो बनाए थे, अब लास्ट में मैं चार फंदे बना रही हूँ, एक इधर से ज़्यादा और एक उधर से ज़्यादा, दोनों साइड से एक एक फंदा बढ़ाया मैंने और फिर दो कर दूँगी। इस तरह टाई को शेप दे दूँगी नीचे की साइड। तो चलिए ये सिलाई उतार कर मैं आपको दिखा देती हूँ किस तरह शेप दी है मैंने टाई को नीचे की साइड से। लीजिए मैंने छः सिलाई वाइट से बना ली है। चलिए जहाँ जाली डाली और बीच में फंदे बनाए उनको मैं पिन में डाल लूँगी और फिर आगे सीधी सिलाई उतार कर फिर दिखाती हूँ कैसे डिज़ाइन डालूँगी आगे घेरे में। तो लीजिए ये पिन में मैंने फंदे डाल लिए थे, बाजू के चौदह चौदह फंदे और बीच वाले भी चौदह ही रखे हैं और दोनों साइड नौ नौ है कंधे के लिए। तो अब मैं वाइट सिलाई से उल्टी सिलाई बनाऊँगी, दो फंदे बटन पट्टी वाले और एक फंदा बिना बना उतार लिया है। और फिर मैं मेरी साइड धागा करके उल्टी उल्टी सिलाई उतारूँगी। इस तरीके से मैं पूरी सिलाई में उल्टा ही उल्टा बनाऊँगी। तो चलिए ये मैं बनाकर आपको दिखा देती हूँ और उल्टी सिलाई भी उतार लेती हूँ।
लीजिए, उल्टी सीधी सिलाई दोनों उतार ली है मैंने और ये बॉर्डर की एक लाइन सी डाल दी है। अब मैं ये बटन पट्टी वाले तीन फंदे छोड़कर सब फंदों के ऊपर फंदे बढ़ाऊँगी। एक का दो, एक का दो, आगे की साइड मेरी साइड धागा किया हुआ है और इस तरीके से मैं सब फंदों के ऊपर फंदे बढ़ा लूँगी। ये फंदा बढ़ा लिया और धागा गया पीछे की साइड, फिर धागे को आगे की साइड करके फिर फंदा बढ़ा लूँगी, फिर धागे को आगे की साइड करके फिर फंदा बढ़ा लूँगी। इस तरीके से मैं ये पूरी सिलाई कंप्लीट कर लेती हूँ और उल्टी सिलाई भी उतार लूँगी, उसके बाद दिखाती हूँ आगे कैसे बनानी है। लीजिए, मैंने सब फंदे भी बढ़ा लिए थे और एक सिलाई उल्टी और एक सिलाई सीधी भी बना चुकी हूँ। मैं ये ब्लैक कलर की ऊन से सीधी सिलाई उतारूँगी और कोई फंदा नहीं बढ़ाऊँगी, ऐसे ही सिंपल सीधी सिलाई उतारूँगी। ये दूसरे कलर की ऊन जोड़ते हैं तो धागा थोड़ा सा एक्स्ट्रा रख कर बड़े वाले धागे के ऊपर लपेट देते हैं और फिर आगे स्वेटर बनाते हैं तो ये खुलेगी नहीं। आप जब भी स्वेटर बनाएं तो इस तरीके से धागा लपेट कर बनाएं तो स्वेटर कभी भी नहीं खुलेगी। लिए मैं सिलाई कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। ये मैंने उल्टी सीधी सिलाई दोनों बना ली है, ब्लैक से भी
और वाइट से भी एक सिलाई उतार चुकी हूँ। अब मैं वाइट से दूसरी सिलाई उतारूँगी।
और ये पहले वाला फंदा बिना बना उतार कर अब दो फंदे उल्टे बनाऊंगी और उसी तरीके से सब फंदों के ऊपर फंदे बढ़ाऊंगी। ये तीन फंदे बटन पट्टी के रखकर दोनों साइड तीन तीन फंदे रखने बटन पट्टी के, और फिर धागा मेरी साइड कर लूँगी, फिर फंदा बढ़ा लूँगी, फिर धागा मेरी साइड कर लूँगी, फिर फंदा बढ़ा लूँगी। तो इस तरीके से मैं इस पूरी सिलाई को कंप्लीट कर लेती हूँ। उसके बाद दिखाती हूँ आगे कैसे बनाऊँगी इसको मैं। लीजिए, सब फंदों के ऊपर फंदे बढ़ा लिए थे और एक सिलाई मैं ब्लैक से उतार चुकी हूँ। अब मैं स्वेटर को बंद करूँगी और इसके ऊपर कैसा डिज़ाइन बनाऊंगी वो आपको दिखा देती हूँ। ये पहले वाला फंदा है, इसको मैं चार बार बनाऊंगी, एक बार बना चुकी हूँ, अभी मैं दूसरी बार बना रही हूँ। फिर उसी सिलाई पर डाल लूँगी और फिर बनाऊंगी। ये तीसरी बार बना रही हूँ, फिर उसी सिलाई पे डाल लूँगी, फिर बनाऊंगी और ये चौथी बार बना रही हूँ। अब इस फंदे को उसी सिलाई पे डालकर दो का एक, फिर दो का एक, इस तरह करके मैं तीन फंदे बढ़ाऊंगी और फिर दो का एक, ये तीन फंदे घटा चुकी हूँ। फिर उसी फंदे को मैं उस सिलाई पे डालूंगी और इसको एक बार बना लिया और फिर ये दो बार बना लिया और फिर ये तीन बार बना लिया और फिर ये चार बार बना लिया। फिर उसी तरीके से इस फंदे को इस सिलाई पे डालकर फिर दो का एक और फिर दो का एक और फिर दो का एक, इस तरीके से मैं इस पूरी सिलाई को कंप्लीट कर लूँगी।
ये दूसरी बार बना लिया है, ये तीसरी बार और ये चौथी बार बना लिया। उसी फंदे को दो का एक और फिर ये दो का एक और फिर ये दो का एक। इस तरह करके मैं ये डिज़ाइन बनाऊंगी। ये तीन फंदे बीच में घटाने हैं और आप अपनी मर्ज़ी से चार फंदे भी बीच में घटा सकते हैं। ये देखना इस तरह से लुक आएगी पूरी ड्रेस में झालर की। तो चलिए मैं ये पूरा डिज़ाइन कंप्लीट कर लेती हूँ, उसके बाद दिखाती हूँ कितनी सुंदर ड्रेस बनकर तैयार हुई है गोपाल जी के लिए। लीजिए पूरी ड्रेस में मैंने झालर का डिज़ाइन बना दिया है और डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लग रहा है और कॉम्बिनेशन भी बहुत सुंदर है ब्लैक और वाइट का। तो चलिए अब मैं ये लास्ट फंदा बंद कर देती हूँ और एक्स्ट्रा उनको कर दूँगी कट और ये किरोसिया डालकर इस फंदे में से उस धागे को निकाल दूँगी और गांठ लग जाएगी और इसको टाइट कर दूँगी मैं। चलिए अब बाजू बना लेते हैं। ये पिन को मैंने खोल लिया है और एक एक फंदा करके सारे फंदे मैं सिलाई में ले लूँगी पिन से। लीजिए सारे फंदे मैंने पिन से सिलाई में ले लिए और वाइट से बना ली थी एक सिलाई सीधी और एक उल्टी। अब मैं ब्लैक से बना रही हूँ और ब्लैक से भी एक सिलाई उल्टी और एक सीधी बनाऊंगी। ब्लैक से सीधी सिलाई कंप्लीट हो चुकी है। अब मैं उल्टी सिलाई बना रही हूँ। उल्टी सिलाई में उल्टे ही बनाऊंगी सब फंदों को और बाजू में कोई फंदा घटाना बढ़ाना नहीं है, एक ही साथ फंदे बंद करने हैं लास्ट में बस। ब्लैक वाली ऊन से उल्टी सीधी सिलाई बना चुकी है। अब मैं वाइट वाली ऊन से सीधी सिलाई बनाऊंगी और फिर एक सिलाई उल्टी बनाऊंगी। अब मैं वाइट वाली ऊन से उल्टी सिलाई बना रही हूँ और अब मैं ब्लैक वाली से बनाऊंगी। वाइट वाली ऊन से उल्टी सीधी सिलाई दोनों बना चुकी हूँ। लीजिए ब्लैक वाली से भी उल्टी सीधी सिलाई बना चुकी है। अब मैं फंदों को बंद कर दूंगी। दो का एक और फिर दो का एक और फिर दो का एक, इस तरह करके मैं इस पूरी सिलाई के फंदों को बंद कर दूंगी। बाजू के सब फंदों को बंद कर लिया था और ड्रेस की दोनों बाजू को बनाकर कंप्लीट कर लिया है और बहुत ही सुंदर ड्रेस बनकर तैयार हुई है गोपाल जी की टाई वाली। एक बार आप भी ज़रूर बनाएं, वीडियो को शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में नई रेसिपी, नई आइडिया, नई कोई गोपाल की ड्रेस के साथ या नए कोई कुर्ती डिज़ाइन के साथ। राधे राधे।